अगला अनुच्छेद है Nar Ho na Nirash karo Man ko. इसके संकेत बिंदु हैं आत्मविश्वास और सफलता, आशा से संघर्ष में विजय, कुछ भी असंभव नहीं और महापुरुषों की सफलता का आधार। मानव जीवन को संग्राम की संज्ञा से विभूषित किया गया है। इस जीवन संग्राम में उसे कभी सुख मिलता है तो कभी दुख। सुख मन में आशा एवं प्रसन्नता का संचार करते हैं तो दुख उसे निराशा एवं शोक के सागर में डुबो देते हैं। इसी समय व्यक्ति के आत्मविश्वास की परीक्षा होती है। जो व्यक्ति इन प्रतिकूल परिस्थितियों में भी अपना विश्वास नहीं खोता है और आशावादी बनकर संघर्ष करता है, वही सफलता प्राप्त करता है। आत्मविश्वास के बिना सफलता की कामना करना दिवा स्वप्न देखने के समान है, अर्थात दिन में सपने देखने के समान है। मनुष्य के मन में यदि आशावादिता नहीं है और वह निराश मन से संघर्ष करता भी है तो उसकी सफलता में संदेह बना रहता है। कहा भी गया है कि मन के हारे हार है, मन के जीते जीत। मन में जीत के प्रति हमेशा आशावादी बने रहना जीत का आधार बन जाता है। यदि मन में आशा, संघर्ष करने की इच्छा और कर्मठता हो तो मनुष्य के लिए कुछ भी असंभव नहीं है। वह विपरीत परिस्थितियों में भी उसी प्रकार विजय प्राप्त करता है जैसे नेपोलियन बोनापार्ट ने किया था। इसी प्रकार निराशा काम में हमें मन नहीं लगने देती है और आधे अधूरे मन से किया गया कार्य कभी सफल नहीं होता है। संसार के महापुरुषों ने आत्मविश्वास, दृढ़ निश्चय, संघर्षशीलता के बल पर आशावादी बनकर सफलता प्राप्त की। अब्राहम लिंकन हो या एडिसन, महात्मा गांधी हो या सरदार पटेल, सभी ने प्रतिकूल परिस्थितियों में भी आशावान रहे और अपना अपना लक्ष्य पाने में सफल रहे। सैनिकों के मन में यदि एक पल के लिए भी निराशा का भाव आ जाए तो देश को गुलाम बनने में देर न लगेगी। मनुष्य को सफलता पाने के लिए सदैव आशावादी बने रहना चाहिए।